हर हर महादेव, जय श्री kedarnath. दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक और नई वीडियो में। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं kedarnath yatra से जुड़ी बहुत सारी अपडेटों के बारे में। आज की डेट है 19 मई 2024 और आज की जो अपडेट है वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि यात्रा पर बहुत ज़्यादा भीड़ आ रही है और जिसे देखते हुए बहुत सारी तैयारी की गई है यात्रा में श्रद्धालुओं के लिए भी और साथ के साथ जो विदाउट रजिस्ट्रेशन आ रहे हैं यात्रा पर उनके लिए भी। सबसे पहले अपडेट के बारे में बात करें, अगर आप यात्रा पर जा रहे हो किसी भी डेट पर तो अपना रजिस्ट्रेशन ज़रूर कराना, विदाउट रजिस्ट्रेशन यात्रा मत करना, नहीं तो आप फंस सकते हो। आप सभी को बताना चाहूँगा रजिस्ट्रेशन चेक हो रहे हैं ऋषिकेश में, रुद्रप्रयाग में और साथ के साथ सोनप्रयाग में। प्रॉपर तरीके से रजिस्ट्रेशन चेक किए जा रहे हैं, जिसका रजिस्ट्रेशन है उसी को यात्रा पर जाने दिया जा रहा है। और साथ के साथ यात्रा पर जाते वक्त आप सभी को बता दूं काफ़ी ज़्यादा भीड़ भाड़ है। फाटा से लेकर सीतापुर तक और सीतापुर से लेकर रामपुर तक आपको ये वीडियो दिख रही होगी कि जितना जाम है वो आप सभी को दिख रहा है। गाड़ी बस आराम आराम से चल रही है, मतलब कि आपको 4 से 5 घंटे लग सकते हैं सोनप्रयाग से निकलने में गुप्तकाशी की तरफ और गुप्तकाशी से सोनप्रयाग की तरफ। तो ये क्राउड आपको दिख रहा है, मतलब कि काफ़ी ज़्यादा क्राउड है। और दूसरी बात यह है, वीकेंड का टाइम चल रहा है तो काफ़ी सारे लोग प्लान कर रहे हैं यात्रा पर आने के लिए। अगर आप भी आ रहे हो तो अपने साथ गर्म कपड़े, साथ के साथ रेनकोट और मेडिसिन ज़रूर लेके आना। अपनी हेल्थ का चेकअप करा के ज़रूर आना, क्योंकि बहुत से लोगों को प्रॉब्लम हो रही है ट्रैक करने में, तो मेरा रिकमेंड यही रहेगा। चलिए बात करते हैं kedarnath मंदिर से जुड़ी बहुत बड़ी अपडेट के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है kedarnath की यात्रा पर काफ़ी लोग जा रहे हैं, जिसकी वजह से गौरीकुंड से लेकर kedarnath तक काफ़ी ज़्यादा लोग पहुंच रहे हैं। ट्रैक पर आपको जाम देखने को मिल रहा है और साथ के साथ kedarnath मंदिर के पास काफ़ी लंबी लाइन भी लग रही है, जिसके बाद आपको बाबा kedarnath के दर्शन हो रहे हैं। बहुत से श्रद्धालु ऐसे हैं जो कि बिना दर्शन के बाबा kedarnath के पहुंच रहे हैं नीचे। तो मेरा रिकमेंड ये रहेगा भाई, अगर आप प्लानिंग कर रहे हो, हर चीज़ की प्लानिंग करो, होटल की प्लानिंग करो, साथ के साथ स्टे की प्लानिंग करो, फिर जाके यात्रा की प्लानिंग करो, क्योंकि आप सभी को पता है मई और जून काफ़ी पिकी सीजन होता है। नॉर्मल की बात करूं तो 20 से 25 हज़ार लोग डेली पहुंचते हैं बाबा kedarnath की यात्रा पर, तो आपको क्राउड देखने को मिलेगा। तो अगर आप प्लानिंग कर रहे हो तो ये सारी प्लानिंग करके और मॉर्निंग में जल्दी से लाइन में लग जाओ, उसके बाद ही आपके दर्शन हो सकते हैं, नहीं तो आपके दर्शन नहीं हो पाएंगे। तो ये है कुछ अपडेट जो कि kedarnath yatra से जुड़ी हैं। और मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, अगर आप kedarnath yatra, दो धाम यात्रा या फिर चार धाम यात्रा की प्लानिंग कर रहे हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको नंबर मिल जाएगा, जहाँ से आप चल सकते हो हमारे साथ चार धाम की यात्रा, दो धाम की यात्रा और kedarnath की यात्रा पर। बाय बाय, टेक केयर, जय श्री kedarnath. मिलता हूँ एक और नई अपडेट के साथ।